हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to plant caregiver. आज मैं फिर से एक हार्वेस्टिंग वीडियो लेकर आया हूँ। तो सबसे पहले मैं रिज गॉर्ड हार्वेस्ट कर रहा हूँ। हमारे यहाँ लखनऊ में ठंड काफ़ी स्टार्ट हो गई है, काफ़ी ठंड हो रही है, जिसकी वजह से रिज गॉर्ड का साइज़ अब छोटा होने लगा है। लेकिन अभी भी मेरे रिज गॉर्ड प्लांट में काफ़ी सारी रिज गॉर्ड लगी हुई हैं। इसे ग्रो करना भी काफ़ी इजी होता है। आप इसे कंटेनर में भी ग्रो कर सकते हैं। इसके लिए आप जितना बड़ा कंटेनर लेते हैं उसका रिज़ल्ट आपको उतना ही अच्छा देखने को मिलता है। अब कुछ दिन बाद इसमें सभी रिज गॉर्ड ख़त्म हो जाएंगे और ये प्लांट भी ख़राब होने लगेगा धीरे धीरे। इसलिए मैं इसकी दोबारा से सीडलिंग मार्च मंथ में करूँगा। तो आपके पास, आप भी इसे कंटेनर में या फिर ज़मीन आपके पास है तो उसमें आप ग्रो कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलता है। और मैं, मैंने अपने गार्डन में दो टाइप की रिज गॉर्ड ग्रो किया था, लेकिन मैं आज हार्वेस्ट एक ही टाइप का कर रहा हूँ। इस साल मुझे रिज गॉर्ड का काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिला है और मैंने काफ़ी सालों बाद अपने गार्डन में रिज गॉर्ड ग्रो किया था। हर साल मैं डिफरेंट टाइप की सब्ज़ी ग्रो करता हूँ। कभी मैं लौकी ग्रो करता हूँ, कभी कद्दू, कभी सेम, और इस बार मैंने रिज गॉर्ड ग्रो किया है। मुझे सभी के कंपैरिजन में रिज गॉर्ड का रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिला है। अब नेक्स्ट सीज़न में मैं डिफरेंट टाइप की सब्जियां ग्रो करूँगा, जैसे कि लौकी, कद्दू, सेम। लेकिन इस बार मैंने केवल दो टाइप की रिज गॉर्ड ही ग्रो किया था। तो देखिए, एक बार में ही मुझे इतना अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिला है। ये इसका लास्ट टाइम है, मतलब अब रिज गॉर्ड ख़त्म होने वाली है, फिर भी इतना, इतनी सारी रिज गॉर्ड की हार्वेस्टिंग एक ही टाइम पर हो रही है। और यह है मिर्च, मैंने इसे अपने किचन के ही मिर्च से ग्रो किया था। इसका भी मुझे काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिला है। आप अगर इसे हार्वेस्टिंग के बाद इसे कुछ खाद देते हैं तो प्लांट काफ़ी अच्छे से ग्रो करता है, नहीं तो प्लांट अगर आप हार्वेस्टिंग के बाद खाद नहीं देते हैं तो फिर इसमें मिर्च कम होना स्टार्ट हो जाता है या फिर प्लांट आपका ख़राब हो जाता है। इसलिए हर बार हार्वेस्टिंग के बाद प्लांट को खाद ज़रूर देना चाहिए। आप गोबर खाद दे सकते हैं, उसका काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलता है। या फिर आप लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, होम मेड फर्टिलाइज़र जैसे बनाना पील फर्टिलाइज़र या फिर कोई भी फ्रूट का छिलका हो उससे आप फर्टिलाइज़र बना सकते हैं। आप मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो देखिए, मैं आज केवल एक ही प्लांट पर मिर्च हार्वेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा मिर्च की अभी कोई ज़रूरत नहीं है। और मैं, मुझे जब भी ज़रूरत पड़ती है तो मैं फ्रेश अपने प्लांट से मिर्च तोड़ कर ले जाता हूँ।
तो देखिए काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट एक ही प्लांट पर मुझे देखने को मिल रहा है और इस प्लांट से मैंने दूसरी बार हार्वेस्ट किया है। जब मैंने पहली बार हार्वेस्ट किया था तभी मैंने इसका वीडियो आप लोगों के साथ शेयर किया था। प्याज और इसे मैंने अपने किचन से ही ग्रो किया था और इसे मैंने केवल पत्तियों के लिए ही ग्रो किया था। अब देखिए हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो चुका है तो मैं इसे हार्वेस्ट कर रहा हूँ। इसकी आप सब्जी भी बना सकते हैं और इसे पराठे में भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें काफ़ी अच्छी स्मेल आ रही है और इसे ग्रो करना भी काफ़ी इजी होता है। आप इसके सीड भी अपने लोकल सीड शॉप से ला सकते हैं या फिर आप इसे घर के ही प्याज से ग्रो कर सकते हैं और इसमें काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग भी होती है। उसके बाद इसमें सीड भी बनते हैं। इससे आपको नेक्स्ट सीज़न के लिए सीड भी मिल सकता है। और ये इसे मैं ऊपर से हार्वेस्ट कर रहा हूँ। कुछ दिन बाद इसमें दोबारा से स्प्राउटिंग होना स्टार्ट हो जाएगा और जब ये फिर से बड़ा हो जाएगा तब मैं इसे दोबारा हार्वेस्ट कर लूँगा। इसे ग्रो करना भी काफ़ी ब्रिंजल, इसकी भी मैं आज हार्वेस्टिंग कर रहा हूँ और इसे ग्रो करना भी काफ़ी इजी होता है। इसके सीड आपको लोकल सीड शॉप में मिल जाएंगे और इसे मैं छोटे में ही हार्वेस्ट कर लेता हूँ क्योंकि छोटे में खाने में काफ़ी टेस्टी लगते हैं। इसके आप पकौड़े अगर बनाते हैं तो खाने में काफ़ी टेस्टी लगते हैं। I hope कि आपको मेरी ये छोटी सी हार्वेस्टिंग अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।